प्रधान मत्री नरेंद्र मोधी के 9 साल के कारिकाल पूरा होने के उपलक्ष में गौर के पंडित महादेव शुक्ल क्रश्यक इसना को उत्तर महाविध्याले में आयुजित जनसभा को संबोधित करते हुए उत्तर प्रधेश के उपमुख्यमंत्री केशप प्रसाद मौरे ने कहा कि आगामी चुनाव में चुनाव लड़ने के लिए विपक्ष के पास कोई मुद्दाही नहीं है क्योंकि भाजपा सरकार ने 4 करोण गरीबों को आवास 12 करोण लोगों को शौचाले 12 करोण लोगों को खाता खोल कर सभी योजनाव का पैसा सीधे उनके खाते में फेश दिये कहा कि अब देश्वा प्रदेश की जनता जागरुक हो गई है उन्हें पता है कि अगर सपा को आकसीजन देंगे तो गुंडों का राज हो जाएगा बसपा का साथ देंगे तो कॉंग्रेस की बैसाकी बन जाएगी देश्वासे 2014 के बाद बदलाव देख रहे हैं 2014 से पहले जहां हिंदुस्तान निराशा की गर्थ में डूब गया था वहीं आज देश विश्व गुरू बनने जा रहा है बीपच्छ के पास कोई एजंडा नहीं है ये सारे एक साथ मिल जाएंगे तब भी जनता इनका साथ देने को तैयार नहीं है बिहार में 40, उत्तर प्रदेश में 80, एक बार हम सीता राम बोलेंगे तो 40 और 80 मिला करके 120 हो जाता है देश में 350 चजिक सांसदों के साथ मानी नरेंद मोदी जी के नेत्वत में कमल का फुल खिला करके देने के लिए देश की जनता तैयार है और मैं कई राज्यों में जाता हूँ, मैं चारों तरफ पे एक बात ही देख रहा हूँ किसी के मन में मानी प्रधान मंती नरेंद मोदी जी को ले करके कोई दूसरा विकल्प उनके सामने उनको दिखाई नहीं दे रहा इसे नव वर्ष सरकार के पूरे होने पर लोग सबाब छेत्र बस्ती में हमारे सांसर हरीज जी, हमारे प्रभारी मंत्री जी, हमारे खन्ना जी, कई सब वरिश नेतागडाएं, आपने सब को सुना है